मिं हैंThis 48 4 मोटर है वोग इस बॉक्स में हम इस मोटर को बार निकालते हैं देखते किस टैप का यह हमारा मोटर है जो चलिए इस मोटर को हम बार निकाल देते और यह देख सकते हों ने box में मोटर को बार निकाल दिया आप चलिए थोड़ा इस मोटर के बारे में हम जान लेते इसके अंदर जो आपको वायर्स मिल जाते हैं वह कौन से है इसके अंदर जो हमें किस ट्राइब से से जॉइंड कर रहा हुँगा चलि हम आपको सब कुछ इसमें बताते हैं इसके जो डेटेल है मोटर की भी हम आपको बताते हैं अभी देख सकते हो यह जिस पर लेबल मिल जाता है आपको कंपनी का औ जैसे ऑपरेट होती है में रहτα कितना है और बहुत ही अर्त हैपको डेटल मिल जाती है तो यहां पर देख सेकते हैं हमारे यह फिल्ट कोईल्से Crsung यह जाता है यहमें वाइर फिजाते हैं ठीक आप छलिए यह यटोह मन वायरे अब यह जो 3डा देख रहों यह हमारा सबसे लोस्ट का वायर है तो इसके कुछ स्टैप के कनेक्शन होंगे आप चलिए इसको हम जो है साइड रख दे और यह हमारा है मिक्सर जिसके अंतर हमारा यह पुराना ओल्ड वाला मोटर लगा हुआ है जो के खराब हुचुका इसे पहले तो आपको ओपन करना मोटर मिल जाता है इसी मोटर को हमें जो है बार निकाल दिमा यह जए जल चुका है और इसके हम यह वाला मोटर फिट करेंगे पहले आपको उपर और कपलर निकालना हुआ यह क्प्लर कुछ इंप स्क्ट्रेयवर से निकाल दीजिए वीधि च्छती है उसका कब से रोगत बाद को निकाल ने के बाद में मिक्सर को जब आपको देखिए स्क्रूज मिल जाते हैं तो इस स्क्रूज को आपको खोलना हुआ याने कि ओपन करना हुआ टो चलिए सबी स्कुर्स को यहां पैर चारोस को उपन करते हैं आपको जो ऑन करने के बाद में आपका जो लुक्सर की बोडी है वह अलग हो जाती अपको जो उपर वाला यह वाला जो एक पे इसे जो है अलग कर देना है इसमें से हमारा मोटर वह बाहर निकल जाएंगा आप इस मोटर को जो हमें कोई काम नहीं इसका यह भंगार में डालना है यह खराब हो चुँगे ठीके जी आप देखिए इसके नन्दर हमको यह रबर की पैकटिंग मिल जाती है तो यह भी खराब हो गई हमें यह न्यू डालना हुगा और साथी हैं पेपके इसके जो है रबर की आपको सस्पेंशन मिल जाएंगे ठीक है यह मोटर को थोड़ा वेड जो आता है उसका मतलब इने सस्पेंशन भी आप बोल सकती है उसे तो आपको यह रबर के इस तरह की यह बोट इसमें डाल देने जो भी आप इसको बोलते हैं ठीक है हमारे आतों से बोटी बोलते ठीक है यहां आप देखे हैं आपको मोटर लेना हुगा और इस को द एक से बेफार के मिक्सर के बोडी में डाल देना हें आप इसके आपको जबसालस है इससे हमारा जो मोटर हो प्रॉपर ठीक तरीक से बैट भी जाता है और उसको थोड़ा सस्पेंशन पर मिल जाता है यानि कि थोड़ा फिटिंग अच्छे से आ जाती है इसकी तो देखें हमने मोटर कुछ इस टैप से पर जोए रबर पर बिठा दिया है आप देख सकतो अब हमारे ट्रीक से टाइड कर दिजिए अच्छे तरीक से आपको बता रहा हूँ आप जवह अच्छे तरीक से तरीक से इसे जोए टाइट कर दिजिए तो चली है हमारा ये तो दूसरे वाला nut है फिर हमने ये तीसरे वाला लगा दिया है यहापे और ये last में हमारा चोथे वाला तो इस तरीके से हमने इसके पूरे nuts को लगा दिया है अब देखिए इसके अंधर में जो ये wires मिल जाते हैं अब ये कैसे connect करना है वो भी हम आपको चली है बताते हैं अभी देखिए हमारा ये जो है common वायर है हमने आपको स्टार्ट में बता दिया है आप हमें ये स्पिट के वायर ये रोटरी स्विच में connect करना हुआ तो इस रोटरी स्विच को हमें पहले बार निकाल देना है अभी देखिए आप एक nut लगा रहता है इस 0 1 2 3 और 4 इस तरह से इसमें मार्किंग होती है बीचे आप इस देखिए ये वायर कनेट करने से पहले इस पर पॉलिश लगा रहता है तो आप यहां पर रेगमार पेपर ले लिजिए यानिके साइन पेपर ले लिजिए और इस पर जो पॉलिश से इंसुलेटेड वह आप दीजिए आपका जो है यह पॉलिश निकलने के बाद में देखिए इस तरह के साब को निकाल देना है सभी वायर स्पेस है जो इंसुलेटेड टेके जी अब यह निकालने के बाद में अब यह वायर को हम करते हैं तो सबसे पहले इसके अंदर जो हम एक नंबर वायर जो पॉइंट पर और हम पर एक छोटा सा रेड़ वायर देख रही होंगे जो के जीरो से एक नंबर वायर पर पर कनेक्ट है मघंट कर रहा हूं यह रेडवाला वायर उसके बाद में आपको छोटा सा एक रेडवायर मिल जाएंगा तुकडा यह वाला तो यह जो है आप कर दी है अब आप मुझे कह रहे होंगे आपके क्लिप का यूस्ट्यू नहीं कर रहे हो क्योंकि मेरे पास अभी जोए क्लिप खतम हो चुके है और कस्टमर को मुझे जल्दी देना है इसलिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगा आपको इस तरह से भी कनेक्ट कर सकते हो आप क्योंकि हमें इस तरह से को कनेक्ट करने के बाद में हमेरे 2 वायर कनेक्ट हो के स्पिट के यह लास्ट वाला जो है लोऊ करिद Inner को यह हैं तो सबसे इस दिए क्रिके करें तो कौ आपको यह जीरो वाले पॉइंट पे से ज्वाइंट करना है और जो एक वाला पॉइंट है हुहाँ आपको लिजाके अटेच कर देना है याने के ज्वाइंट कर देना है आप यह आपको लेना होगा केबल आपका जो नीट्रल वायर है आप जो है इसके बीच वाले तो हमारा जो रोटरी स्विच के जो connection है वो पूरे complete हुजाते हैं आप हमें जैसे हमने इसे निकाला था वह इस इस दोबारा से रोटरी स्विच को fit कर देना है प्लेयर के मदश से आप देखिए हमारा स्विच का ही यहां पे काम हो जाता है इसका उपर वाला बटन यह भी हम लगा देते हैं अब हमें जो इसके connection कर दिये होंगे तो आपको यहां पर लेना हुँगा जैसे हमारा बैक वाला यह कवर रहता ह इसके हैं पीछर लगा रहाता है वर लोडिंग स्विच तो इसी कि दू आपको वॉइंड मिल जाते हैं तो दो पॉइंड पर से आप जो पहले से किसी भी एक पॉइंड पर कनेट कर दिये जो हमारा केबल का वायर है तो मैं इस वाले पॉइंड पर कनेट कर देता हूँ आप इसमें देखेंगे तो मैंने पर इंडिकेटर का कोई इसमें कनेक्टर नहीं किया है क्योंकि इंडिकेटर का एं डॉटा हुआ था और मेरे पास अवैलेबल भी नहीं था मैंने कस्टमर को बहुरा लाले के बोले कोई बात न Kita भी कर सकते हूँ ओं इसा कोई प्रॉब्लम न यह रहा हमारा नीवाला कपलर अब इसे चली हम इसमें फेट करते तो इसका पहले तो आप होल को मैच कर लीजिए और इस तरह से मैच करने के बाद में प्लेयर के मदद से इस तरह के सब जो इसे ऊपर से ठोक दोंगे तो देखिए बहुत यह आसानी तरके से जो हमारा कपलर बैट जाएंगा अभी यहां पर जो हमारा मिक्सर हो पुरा रेडी हो गया अभी देखिए मैंने आपको बता दिया अगर आभी यूज करना चाते तो आपको जो हमारा न्यूटरल फेस का वायर आ रहा एक टेबल का उसके दो वायर को कनेट कर दिने तो यह जो है एक मैं अगर आपको बनाना यूच पर आगे वीन मिल जाएंगगा किस तरह बनाना एक ये Кई बढ़न पर बात गए इमारी की आप केसा को रहो है की उतने लिगे इसका पॉराने वाला मोटर नहीं में जल गी ती इसकी बूसिंग में चली और आन की पुरा मोटर होना क्का क इसलिए मने कस्तमर को कहा याद इस से रिपेर नहीं करना हैं इसे निव डाल देते हैं मोटर तो दोस्तो इस तरह से से जो है निव मोटर आप चेंज कर सकते हो अगर वीडियो पसन आता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए लिए नेक्स वीडियो में तब त कर सकते हैं! कर सकते हैं?